तीसरा अध्याय भक्ति के कष्ट की निवृत्ति नारज जी कहते हैं अब मैं भक्ति ज्ञान और वैराग्य को स्थापिक करने के लिए प्रयत्न पूरवक्त श्री शुकदेव जी के कहे हुए भागवत शास्त्र की कथाद्वारा उज्वल ज्ञान यग्य करूँगा यह यग्य मुझे कहा करना चाहिए आप इसके लिए कोई स्थान बता दीजिए आप लोग वेद के पारगामी हैं इसलिए मुझे इस शुकशास्त्र की महिमा सुनाईए यह भी बताईए कि श्री मद्भागवत की कथा कितने दिनों में सुनानी चाहिए और उसके सुनने की व आरग जी आप बड़े विनीत और विवेकी हैं सुनिये हम आपको यह सब बातें बताते हैं हरिद्वार के पास आनंद नाम का एक घाट है महा अनेकों रिशी रहते हैं तथा देवता और सिद्ध लोग भी उसका सेवन करते रहते हैं भाती भाती के व्रिक्ष और लताओं क कारण वह बड़ा सघन है और वहां बड़ी कोमल नवीन बालू बिछी हुई है वह घाट बड़ा ही सुरम्य और एकांट प्रदेश में है वहां हर समय सुनहले कमलों की सुगंध आया करती है उसके आसपास रहने वाले सिंग हाथी आधी परस्पर विरोधी जीवों के चित भाव नहीं है वहां आप बिना किसी विशेश प्रैत्न के ही ज्यान यज्यारंभ कर दीजिए उस स्थान पर कथा में अपूर वरस का उदय होगा भक्ति भी अपनी आखों के ही सामने निर्बल और जरा जीरन अवस्था में पड़े हुए ज्यान और वैराग्य को साथ लेक क्योंकि जहां भी श्री मद्भागवत की कथा होती है वहां ये भक्ति आदी अपने आप पहुँच जाते हैं महा कानों में कथा के शब्द पढ़ने से ये तीनों तरुन हो जाएंगे सूत जी कहते हैं इस प्रकार कहकर नारद जी के साथ सनकादी भी श्री मत भागवत कथा मृत का पान करने के लिए वहां से तुरंत गंगा तड़ पर चले आए जिस समय वे तड़ पर पहुँचे भू लोग देव लोग और ब्रह्म लोग सभी जगह इस कथा का हल्ला हो गया जो जो भगवत कथा के रसिक विश्नु भक्त थे वे सभी श्री मत भागवता मृत का पान करने के लिए सब से आगे दोड़ दोड़ कराने लगे भ्रिगु वसिष्ट च्यवन गोतम मेधातिथि देवल देवरात परशुराम विश्वामित्र शाकल मारकंडेय दत्तात्रे पिपलाद योगिश्वर व्यास और पराशर छाया शुक जाजली और जुन्हु आदी सभी प्रधान प्रधान मुनिगण अपने अपने पुत्र शिष्य और इस्त्रियों समेत बड़े प्रेम से वहाँ आये इनके सिवा वेद, वेदान्त, मंत्र, तंत्र, सत्रह, पुराण और छहों शास्त्र भी मूर्तिमान होकर महाँ उपस्तित हुए गंगा आदि नदिया, पुषकर आदि सरोवर, कुरुप छेत्र आदि समस्त छेत्र, सारी दिशाएं, दंडग आदि वन, हिमालय आदि परवत, तथा देव, गंधर्व और दानव आदि सभी कथा सुनने चले आये जो लोग अपने गवरव के कारण नहीं आये, महर शिब्रिग उन्हें समझा बुझा कर ले आये तब कथा सुनाने के लिए दीक्षित होकर श्री कृष्ण परायन सनकादी नारद जी के दिये हुए श्रेष्ठ आसन पर विराजमान हुए उस समय सभी श्रोताओं ने उनकी वंदना की, श्रोताओं में वैष्णव, विरक्त, सन्यासी और ब्रह्मचारी लोग आगे बैठे और उन सब के आगे नारद जी विराजमान हुए एक और रिशिगण, एक और देवता, एक और वेद और उपनिशदादी तथा एक और तीर्थ बैठे और दूसरी और इस्त्रियां बैठी उस समय सब और जैजैकार, नमसकार और शंखों का शब्द होने लगा और अबीर, गुलाल, खील एवं फूलों की खूब वर्शा होने लगी कोई कोई देवश्रेष्टों विमानों पर चड़ कर महा बैठे हुए सब लोगों पर कल्प व्रिक्ष के पुश्पों की वर्शा करने लगे सूत जी कहते हैं, इस प्रकार पूजा समाप्त होने पर जब सब लोग एकागर चित हो गए तब सनकादी रिशी महात्मा नारद को श्री मद भागवत का माहात में सपष्ट करके सुनाने लगे सनकादी ने कहा, अब हम आपको इस भागवत शास्त्र की महिमा सुनाते हैं इसके श्रमन मात्र से मुप्ति हाथ लग जाती है श्री मद भागवत की कथा का सदा सरवदा सेवन आस्वादन करना चाहिए इसके श्रमन मात्र से श्री हरी धृदय में आविराजते हैं इस ग्रंथ में 18,000 श्लोक और 12 सकंध हैं तथा श्री शुकदेव और राजा परिक्षित का समबाद है आप यह भागवत शास्त्र धान दे कर सुनिए यह जीव तभी तक अज्ञानवश इस संसार चक्र में भटकता है जब तक छण भर के लिए भी कानों में इस शुक शास्त्र की कथा नहीं पड़ती बहुत से शास्त्र और पुरान सुनने से क्या लाब है इससे तो व्यर्थ का भ्रह्म बढ़ता है मुक्ति देने के लिए तो एक मात्र भागवत शास्त्र ही गरज रहा है जिस घर में नित्य प्रतिश्री मत भागवत की कथा होती है वह तीर्थ रूप हो जाता है और जो लोग उसमें रहते हैं उनके सारे पाप नश्ठ हो जाते हैं हजारों अश्वमेद और सैकणों वाजपेय यग्य इस शुक शास्त्र की कथा का सोलहवा अंश भी नहीं हो सकते तपोधनों जब तक लोग अच्छी तरह शुरी मत भागवत का श्रमण नहीं करते तभी तक उनके शरीर में पाप निवास करते हैं फल की द्रिष्टि से इस सुक शास्त्र कथा की समता गंगा गया काशी पुषकर या प्रयाग कोई तीर्थ भी नहीं कर सकता यदि आपको परमगति की इच्छा है तो अपने मुख से ही श्री मत भागवत के आधे अथवा चोथाई श्लोग का भी नित्य नियम पूर्वक पाट कीजिए ओमकार, गायत्री, पुरुष सूक्त, तीनों वेद, श्री मत भागवत, ओम्नमु भगवते वासु देवाय, यह द्वादशाक्षर मंत्र, बारह मूर्तियों वाले सूर्य भगवान, प्रयाग, सम् अंतरितु और भगवान पुर्षत्तम, इन सब में बुद्धिमान लोग वस्तुतह कोई अंतर नहीं मानते, जो पुरुष अहर निश अर्थ सहित श्री मत भागवत शास्त्र का पाट करता है, उसके करोडों जन्मों का पाप नश्ट हो जाता है, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है, जो पुरुष नित्य प्रदि भागवत का आधाय चौथाई श्लोक भी पढ़ता है, उसे राज सूय और अश्व मेध यग्यों का फल मिलता है, नित्य भागवत का पाट करना, भगवान का चिंतन करना, तुलसी को सीचना और गव की सेवा करना ये चारों समान है जो पुरुष अन्त समय में श्री मध भागवत का वाक्य सुन लेता है, उस पर प्रसन्न होकर भगवान उसे वैकुंठ धाम देते हैं जो पुरुष इसे सोने के सिंहासन पर रखकर विश्न भक्त को दान करता है, वह अवश्य ही भगवान का सायुझ प्राप्त करता है जिस दुष्ट ने अपनी सारी आयु में चित्त को एकाग्र करके श्री मध भागवता मृत का थोड़ा साभी रसा स्वादन नहीं किया, उसने तो अपना सारा जन्म, चांडाल और गधे के समान व्यर्थ ही गवा दिया वह तो अपनी माता को प्रसव पीड़ा पहुँचाने के लिए ही उत्पन्न हुआ जिसने इस शुक शास्त्र के थोड़े से भी वचन नहीं सुने, वह पापात्मा तो जीता हुआ ही मुर्दे के समान है प्रिथ्वी के भार सुरूप उस पशुतुल्य मनुष्र को धिकार है यो स्वर्ग लोक में देवताओं में प्रधान इन्राधी कहा करते है संसार में श्री मत भागवत की कथा का मिलना अवश्य ही कठिन है जब करोणों जन्मों का पुर्ण्य होता है तभी इसकी प्राप्ति होती है नारज्जी आप बड़े ही बुद्धिमान और योग निधी है आप प्रेत्न पूर्वक कथा का श्रमन कीजिए इसे सुनने के लिए दिनों का कोई नियम नहीं है इसे तो सरवदा ही सुनना अच्छा है इसे सत्य भाषन और ब्रह्मचर्य पालन पूर्वक सरवदा ही सुनना श्रेष्ट माना गया है किन्तु कल्यूग में ऐसा होना कठिन है इसलिए इसकी शुकदेव जी ने जो विशेश विधी बताई है वह जान लेनी चाहिए कल्यूग में बहुत दिनों तक चित्त की वृत्तियों को वश में रखना नियमों में बंधे रहना और किसी पुन्यकारी के लिए दीक्षित रहना कठिन है इसलिए सप्ताह श्रवण की विधी है शुर्धा पुर्वक कभी भी श्रवण करने से अथवा माघ मास में श्रवण करने से जो फल होता है वही फल शुकदेव जी ने सप्ताह श्रवण में निर्धारित किया है मन के असंयम, रोगों की बहुलता और आयू की अलपता के कारण तथा कलियुग में अनेकों दोशों की संभावना से ही सप्ताह श्रवन का विधान किया गया है जो फल, तप, योग और समाधि से भी प्राप्त नहीं हो सकता वह सर्वांग रूप में सप्ताह श्रवन से सहज में ही मिल जाता है सप्ताह श्रवन यग्य से बढ़कर है, व्रत से बढ़कर है, तब से कहीं बढ़कर है तीर्थ सेवन से तो सदाही बढ़ा है, योग से बढ़कर है यहां तक कि ध्यान और ज्ञान से भी बढ़कर है अजी इसकी विशेष्टा का कहां तक वरणं करें यह तो सभी से बढ़ चड़कर है शौनक जी ने पूछा सूत जी यह तो आपने बड़े आश्चेरे की बात कही अवश्य ही यह भागवत पुरान योग वेत्ता ब्रह्मा जी के भी आधिकारण श्री नारायन का निरूपन करता है परन्तु यह मोक्ष की प्राप्ति में ज्यान आधि सभी साधनों का तिरसकार करके इस योग में उनसे भी कैसे बढ़ गया सूत जी ने कहा शौनक जी जब भगवान श्री कृष्ण इस धरा धाम को छोड़ कर अपने नित्य धाम को जाने लगे तब उनके मुखार विंद से एका दश सकंध का ज्यानों पदेश सुनकर श्री उध्धव जी ने पूछा उध्धव जी बोले गुविन अब आप तो अपने भगतों का कार्य करके परम धाम को पधारना चाहते हैं किन्तु मेरे मन में एक बड़ी चिंता है उसे सुनकर आप मुझे शांत कीजिए अब घोर कलिकाल आया ही समझिए इसलिए संसार में फिर अनेकों दुष्ट प्रकट हो जाएंगे उनके संसर्ग से जब अनेकों सक्पुरुष भी उग्र प्रकृत के हो जाएंगे तब उनके भार से दब कर यह गोरूपीनी प्रित्वी किसकी शरण में जाएगी कमल नयन भगवन आपको छोड़कर इसकी रक्षा करने वाला कोई दूसरा नहीं दिखाई देता इसलिए भग्त वत्सल आप साधुमों पर क्रिपा करके यहां से मत जाएए भगवन आपने निराकार और चिनमात्र होकर भी भग्तों के लिए ही तो यह सगुन रूप धारण किया है फिर भला आपका वियोग होने पर वे भग्त जन प्रित्वी पर कैसे रह सकेंगे निर्भुणों पासना में तो बड़ा कश्ट है इसलिए कुछ और विचार कीजिए प्रभास छेत्र में उद्धव जी के यह वचन सुनकर भगवान सोचने लगे कि भग्तों के अवलंब के लिए मुझे क्या विवस्ता करनी चाहिए शौनक जी तब भगवान ने अपनी सारी शक्ति भागवत में रखती वे अंतरधान होकर इस भागवत समुद्र में प्रवेश कर गए इसलिए यह भगवान की साक्षात शब्द मई मूर्ती है इसके सेवन, श्रवन, पाठ अथवा दर्शन से ही मनुष्ट के सारे पाप नश्ठ हो जाते हैं इसी से इसका सप्ताह श्रवन सबसे बढ़ कर माना गया है और कलियुग में तो अन्य सब साधनों को छोड़ कर यही प्रधान धर्म बताया गया है कलिकाल में यही ऐसा धर्म है जो दुख, दरिद्रता, दुरभाग्य और पापों की सफाई कर देता है तथा काम क्रोधाद शत्रूओं पर विजय दिलाता है अन्यथा भगवान की इस माया से पीछा छोड़ाना देवताओं के लिए भी कठिन है मनुष्य तो इसे छोड़ ही कैसे सकते हैं अतह इससे छूटने के लिए भी सप्ताह श्रवन का विधान किया गया है सूत जी कहते हैं शौनक जी जिस समय सनकादी मुनिश्वर इस प्रकार सप्ताह श्रवन की महिमा का बखान कर रहे थे उस सभा में एक बड़ा आश्चर्य हुआ उसे मैं तुम्हें बतलाता हूँ सुनो वहां तरुणा वस्था को प्राक्त हुए अपने दोनों पुत्रों को साथ लिए विशुद्ध प्रेम रूपा भक्ति बार बार श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारा यनवास देव आदी भगवन नामों का उचारण करती हुई अकस्मात प्रकट हो गई सभी सदस्यों ने देखा कि परम सुन्दरी भक्ति रानी भागवत के अर्थों का अभूशन पहने वहां पधारी मुनियों की उस सभा में सभी यह तर्क वितर्क करने लगे कि यह यहां कैसे आई कैसे प्रविष्ट हुई तब सनकादी ने कहा ये भक्ति देवी अभी अभी कथा के अर्थ से निकली है उनके ये वचन सुनकर भक्ति ने अपने पुत्रों समेत अत्यनत विनम रहोकर सरत कुमार जी से कहा भक्ति बोली मैं कल्यूग में नश्ट प्राय हो गई थी आपने कथा मृत से सीच कर मुझे फिर पुष्ट कर दिया अब आप यह बताईए कि मैं कहां रहूं यह सुनकर सनकादी ने उनसे कहा तुम भक्तों को भगवान का स्वरूप प्रदान करने वाली अनन्य प्रेम का संपादन करने वाली और संसार रोग को निर्मूल करने वाली हो अतह तुम धर्य धारन करके नित्य निरंतर विष्णु भक्तों के हिर्दयों में ही निवास करो यह कल्यूग के दोश भले ही सारे संसार पर अपना प्रभाव डालें किन्त वहां तुम पर इनकी द्रिष्टी भी नहीं पढ़ सकेगी इस प्रकार उनकी आज्या पाते ही भक्ती तुरंत भगवत भक्तों के हिदयों में जाविराजी जिनके हिदय में एक मात्र श्री हरी की भक्ती निवास करती है वे त्रिलो अन भी अपना परमधाम छोड़कर उनके हिदय में आकर बस जाते हैं भू लोक में यह भागवत साक्षात परब्रह्म का विग्रह है हम इसकी महिमा कहां तक वरणन करें इसका आश्रय लेकर इसे सुनाने से तो सुनने और सुनाने वाले दोनों को ही भगवान श्री कृष् कर दो करें को ही आश्रय वाले खूर कि अच्छात पर अबते हैं तो सुनने अच्छाना अच्छार भूज करें ऊचर दो करें तो सुनाने अचर जा भूार।